क्या आपके भी Facebook प्रोफाइल एंड पेज पर अनओरिजिनल कंटेंट का प्रॉब्लम आ चुका है? तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं चार स्टेप में आपके प्रोफाइल एंड पेज से अनओरिजिनल कंटेंट की प्रॉब्लम को सॉल्व करा दूंगा। बस इस वीडियो को आपको विदाउट स्किप किए हुए देखना है, क्योंकि अगर आपने एक भी स्टेप को मिस किया तो शायद आप अनओरिजिनल कंटेंट प्रॉब्लम को सॉल्व ना कर पाएँ। तो सबसे पहले हम समझते हैं अनओरिजिनल कंटेंट के बारे में। अनओरिजिनल कंटेंट जो ओरिजिनल ना हो वो अनओरिजिनल कंटेंट होता है। ये Facebook प्रोफाइल एंड पेज की किसी भी मोनेटाइजेशन टूल्स पे आ सकता है। सो हम लेट ना करते हुए सीधे चलते हैं टॉपिक पे और स्टेप नंबर वन देखते हैं। आपको अपना प्रोफाइल या फिर पेज ओपन करना है एंड मेन्यू वाले आइकन पे टैप करना है, नीचे स्क्रॉल करना है, हेल्प एंड सपोर्ट पे टैप करना है, सपोर्ट इनबॉक्स पे टैप करना है, your alert पे टैप करना है। अब यहाँ पे आपका जो भी कंटेंट हो, चाहे उस पर कॉपीराइट आया हो, स्ट्राइक आया हो या फिर वायलेशन आया हो, उस कंटेंट को आपको डिलीट कर देना है। I hope कि आपको यहाँ के कंटेंट को कैसे डिलीट करना है ये पता होगा। अगर नहीं पता है तो ऑलरेडी मैंने अपने Facebook page and YouTube channel पे वीडियो अपलोड किया है, वहाँ पे आप देख लीजिए, क्योंकि अगर मैं डिटेल में बताने लगूंगा तो बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, आप भी बोर हो जाओगे। अब हम देखते हैं स्टेप नंबर टू को। आपको बैक चले जाना है, प्रोफाइल इमेज पर टैप करना है, यहाँ मोर वाले ऑप्शंस पे टैप करना है, रील्स वाले ऑप्शंस को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे आपने अपनी जिस भी रील में किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से म्यूजिक लगाया हो या फिर किसी और की वीडियो का पार्ट कट कर कट करके लगाया हो या फिर आपने किसी और की वीडियो को डाउनलोड करके अपने रील्स वाले ऑप्शंस में अपलोड किया हो, उसको आपको डिलीट कर देना है। ठीक है, एक भी वीडियो को नहीं छोड़ना है, चाहे उस पर लाखों व्यूज़ चाहे मिलियन व्यूज़ हो। ठीक है, आपको ये बिल्कुल नहीं सोचना कि मिलियन व्यूज़ है तो कैसे डिलीट करें, क्योंकि अगर आपने एक भी यहाँ पे अनओरिजिनल कंटेंट को छोड़ा तो आप अपने प्रोफाइल पेज से अनओरिजिनल कंटेंट की प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ठीक है, एंड आपको वीडियो वाले ऑप्शंस पे चले जाना है। यहाँ पे भी आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना है जो रील्स वाले ऑप्शंस में फॉलो किया था आपने। ठीक है, वीडियो वाले ऑप्शंस में भी आपको फॉलो करना है एंड उस वीडियो को आपको यहाँ पे डिलीट कर देना है। ठीक है, अब आपको स्टेप नंबर थ्री में पर डे कम से कम एक बार अपने प्रोफाइल एंड पेज से लाइव आना है। ठीक है, और लाइव आपको तरीके से आना है, ये नहीं कि आपने एक बस लाइव का कैमरा चालू कर दिया और कहीं का कुछ भी सीन दिखा रहे हो। ठीक है, तो ऐसा नहीं चलेगा। फेसबुक के एल्गोरिदम को पता चलना चाहिए कि प्रोफाइल एंड पेज पे ओरिजिनल कंटेंट अपलोड हो रहा है। ठीक है, वो वो जान पाए, वो समझ पाए, क्योंकि वो एक एआई टूल्स होता है, वहाँ पे कोई इंसान नहीं बैठा होता आपको देखने के लिए। वो एक एल्गोरिदम होता है, वो एक एआई टूल्स होता है जो कि सारी चीज़ों को ट्रैक करता है। तो फेसबुक की को एल्गोरिदम को लगना चाहिए। ठीक है, आपको लाइव आना है अपनी आवाज़ में, मतलब अपनी ऑडियो यहाँ पे, ऐसा नहीं कि लाइव आ गए अपने आप को दिखा रहे हो पीछे म्यूजिक चला दिया, नहीं, आपको लाइव आना है, बोलना भी है, जो भी आपके समझ में आए अपने ऑडियंस के साथ आप कनेक्ट होइए, और जो भी पूछें आपसे उन, उनको बताओ आप, या जैसे भी है, कुल मिला के आपको लाइव प्रॉपर तरीके से आना है।
एंड अपने रील्स वाले ऑप्शंस में, वीडियो वाले ऑप्शंस में, स्टोरी वाले ऑप्शंस में आपको पर डे एक वीडियो अपना खुद का ओरिजिनल वीडियो जिसमें आप, आप हो और आपकी ऑडियो हो, आप, आपकी आवाज़ हो उसमें, वो अपलोड करना है। आप ये 10 दिन फॉलो कीजिए। ये चीज़ मैं प्रैक्टिकली आपको बता रहा हूँ, ये मेरे भी पेज पे अनओरिजिनल कंटेंट का प्रॉब्लम आया था, ऐसे ही मैंने भी सॉल्व किया था अपनी प्रॉब्लम को, वही चीज़ मैं आपको ही बता रहा हूँ। कोई भी चीज़ मैं अपनी वीडियो के अंदर आपको इधर उधर की नहीं बताता, जो चीज़ें मैंने प्रैक्टिकली की हैं वही आपको ही बताता हूँ। आप इनको फॉलो कीजिए, hundred and ten percent unoriginal content की प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगी। अब आपने ये तीनों स्टेप कंप्लीट कर लिए टेन डेज़ में, ठीक है। आप अनओरिजिनल कंटेंट को भी डिलीट कर लिए, लाइव भी आ गए, अपना ओरिजिनल कंटेंट भी अपलोड कर लिया। अब आपको फेसबुक को बताना है कि हम अपने प्रोफाइल एंड पेज पे ओरिजिनल कंटेंट, अपना खुद का कंटेंट अपलोड करते हैं, फिर भी हमारे प्रोफाइल एंड पेज पे प्रॉब्लम आ गई, इसको सॉल्व करो। इसको बताने के लिए आपको मेन्यू पे टैप करना है एंड नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट पे आपको टैप करना है, रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे टैप करना है एंड कंटिन्यू टू रिपोर्ट पे टैप करना है, इंक्लूड पे टैप करना है एंड यहाँ से आपका प्रोफाइल या फिर पेज हो, मतलब जिस पे भी आपको अनओरिजिनल कंटेंट की प्रॉब्लम है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ जैसे पेज है, ये आपका प्रोफाइल भी है तो प्रोफाइल हम सिलेक्ट कर लेते हैं, राइट। What went wrong, यहाँ पे आपको टेस्ट को लिखना है। टेस्ट क्या लिखना है, मैं अभी यहाँ पे चूँकि लिखने लगूंगा और रीड करने लगूंगा तो टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा, ऑलरेडी वीडियो लंबी हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट मैंने टेस्ट को कॉपी किया था, पेस्ट कर दे रहा हूँ। आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लें या फिर मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेस्ट को दे दूंगा, आप वहाँ से कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आ, जो लिखा है Facebook प्रोफाइल एंड पेज, आप देख लीजिएगा वहाँ पे लिखा है। ये अगर आपका प्रोफाइल है तो प्रोफाइल को यहाँ पेज को कट कर देना है, ऐसे कट कर देना है, प्रोफाइल ही रहने देना, और अगर पेज है तो पेज को रहने देना है। इसके बाद टेक स्क्रीनशॉट पे टैप करना है। अब आपको फेसबुक का वो मोनेटाइजेशन टूल सिलेक्ट करना है जो जिस पे अनओरिजिनल कंटेंट का प्रॉब्लम आया है, राइट। प्रोफेशनल डैशबोर्ड पे टैप करना है, मोनेटाइजेशन पे चले जाना है। यहाँ पे आपको यहाँ पे एड ऑन रील्स, बोनस या इन स्ट्रीम एड, जहाँ कहीं पे भी आपका आया हो प्रॉब्लम वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। अभी तो आ, मैंने अपने पेज से सॉल्व कर ली है प्रॉब्लम, तो मेरे पे नहीं है, मैं आपको एग्जाम्पल दिखा दे रहा हूँ, आप इसको समझ लीजिए, राइट। इन स्ट्रीम पे टैप करना है, टैप कर लिया, वो पार्ट सेलेक्ट कर लेना है आपको एंड यहाँ से टेक अ स्क्रीनशॉट कर देना है, टैप कर देना है। ये देख रहे हैं आप ब्लू पट्टी पे टेक स्क्रीनशॉट, इस पर टैप कर देना है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है, जो स्क्रीनशॉट वहाँ से सिलेक्ट किया था और स्क्रीनशॉट लिया था, यहाँ पे अटैच अटैच अटैचमेंट्स में आ चुका है, ठीक है। अब आपको सेंड कर देना है।
ये प्रोसेस फॉलो करने के बाद लगभग लगभग 10 से 12 दिन के बाद 110% आपके प्रोफाइल एंड पेज से अनओरिजिनल कंटेंट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एंड वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आपने मेरे Facebook पेज को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो भी ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही सोल्यूशन देता रहूँगा। और अगर ये वीडियो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।